नमस्कार दोस्तों, truck talks के इस नए एपिसोड में आपका स्वागत है और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Isuzu की dmax regular cab pickup इस गाड़ी के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आइए थोड़ी सी जानकारी पाते हैं Isuzu की dmax regular cab pickup इस गाड़ी के बारे में। दोस्तों, इस गाड़ी में तीन मुख्य वेरिएंट्स अवेलेबल है जिनके नाम है Isuzu dmax high ride, Isuzu D-Max low ride और Isuzu dmax CBC। दोस्तों, हाई राइड और लो राइड में आपको पीछे के डाले मिलेंगे और CBC model में आपको सिर्फ केबिन विद चेसिस मिलेगा। दोस्तों, ये गाड़ी 1100 से 1200 किलो के पेलोड ऑप्शंस में अवेलेबल है। आइए आगे वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों, आइए जानते हैं इस गाड़ी की एक शोरूम कीमत के बारे में। दोस्तों, इस गाड़ी की कीमत 6.5 से 7 लाख रुपए के बीच में रखी गई है। दोस्तों, ये एक शोरूम कीमत है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। भारत के अलग अलग शहरों और प्रांतों में ये कीमत ऊपर नीचे हो सकती है, इस बात का भी ध्यान दीजिएगा। आइए जानते हैं Isuzu D-Max regular cab pickup के इंजन, गियर बॉक्स और अन्य स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इंजन की बात करें तो इस गाड़ी में CRDI यानी कि common rail direct injection 4 cylinders inline 2499 cc का TCIC यानी कि turbocharged intercooled diesel BS4 engine use किया गया है, जो मैक्सिमम पावर देता है 78 HP की 3800 RPM पे और 176 न्यूटन मीटर का टॉर्क 1800 से 2400 के RPM पे। गियरबॉक्स की बात करें तो इस गाड़ी में 5 speed manual gearbox overdrive feature के साथ दिया गया है और single plate drive friction type clutch के साथ दिया गया है। दोस्तों, इस गाड़ी की स्टीयरिंग की बात करें तो इस गाड़ी में आपको टिल्ट एडजस्टेबल पावर स्टीयरिंग दी गई है ताकि ड्राइवर अपने अंदाज के हिसाब से स्टीयरिंग एडजस्ट करके ऑप्टिमम ड्राइविंग पोजीशन पा सके। बैटरी सिस्टम की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 12 वोल्ट की बैटरी दी गई है 70 एम्पियर के ऑल्टरनेटर के साथ। टायर साइज की बात करें तो इस गाड़ी के स्टैंडर्ड राइड वेरिएंट में आपको 15 इंच के टायर दिए गए हैं और हाई राइड वेरिएंट में आपको 16 इंच के टायर दिए गए हैं। फ्यूल टैंक की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 55 लीटर का डीजल फ्यूल टैंक दिया गया है। दोस्तों, आइए देखते हैं Isuzu D-Max regular cab pickup के सस्पेंशन और ब्रेक्स के बारे में। सस्पेंशन की बात करें तो आगे वाले एक्सेल पर coil spring suspension double wishbone system के साथ दिए गए हैं और पीछे वाले एक्सेल पर semi elliptical leaf spring type suspension hydraulic telescopic shock absorbers के साथ दिए गए हैं। ब्रेक्स की बात करें तो इस गाड़ी में हाइड्रोलिक टाइप ब्रेक्स LSPV यानी कि load sensing proportionating valve system के साथ दिए गए हैं। इस गाड़ी में आपको आगे की ओर वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक्स और पीछे की ओर ड्रम ब्रेक्स दिए गए हैं। दोस्तों, आइए देखते हैं Isuzu की D-Max regular cab pickup के कॉम्पिटिटर्स यानी कि प्रतियोगिता के बारे में। तो दोस्तों, Isuzu की D-Max regular cab pickup market में मौजूद महिंद्रा की इम्पेरियो, Tata की xenon योद्धा इको, force motors की कार्गो किंग स्टार, महिंद्रा की bolero maxi truck और ashok leyland की dost प्लस इन गाड़ियों के साथ मुकाबला करेगी। आइए जानते हैं Isuzu D-Max regular cab pickup के वजन और आयाम यानी कि वेट्स और डायमेंशंस के बारे में। दोस्तों GVW यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट की बात करें तो वो है 2850 किलो। पेलोड यानी कि वजन ढोने की क्षमता की बात करें तो स्टैंडर्ड राइड वेरिएंट का पेलोड है 1200 किलो यानी कि 1.2 टन और हाई राइड वेरिएंट का पेलोड है 1155 किलो यानी कि 1.1 टन। ग्राउंड क्लियरेंस यानी कि ज़मीन से ऊंचाई की बात करें तो स्टैंडर्ड राइड वेरिएंट का ग्राउंड क्लियरेंस है 190 मिलीमीटर और हाई राइड वेरिएंट का ग्राउंड क्लियरेंस है 220 मिलीमीटर। गाड़ी की कुल लंबाई की बात करें तो वो है 17.60 फीट और चौड़ाई की बात करें तो वो है 6 फीट। पीछे की डाले की लंबाई की बात करें तो वो है 7.8 फीट और चौड़ाई है 5.6 फीट। दोस्तों आइए जानते हैं सबसे मुख्य चीज़ यानी कि इस गाड़ी के एवरेज और माइलेज के बारे में। दोस्तों Isuzu D-Max इस गाड़ी का ARAI claimed mileage है 13 किलोमीटर प्रति लीटर। दोस्तों ये गाड़ी रास्ते पर बहुत कम दिखती है, फिर भी हमने एक ड्राइवर से की हुई पूछताछ के बाद हमने पता लगाया कि ये गाड़ी 11 से 12 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज देने में सक्षम है। आइए जानते हैं Isuzu D-Max regular cab pickup के वारंटी और कलर ऑप्शंस के बारे में। वारंटी की बात करें तो इस गाड़ी पर आपको Isuzu की तरफ से 3 साल या 1 लाख किलोमीटर की वारंटी दी गई है। आइए जानते हैं कलर ऑप्शंस के बारे में। इस गाड़ी में 3 मुख्य कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, जो है स्प्लैश वाइट, ऑब्सिडियन ग्रे और टाइटेनियम सिल्वर। दोस्तों इन तीनों में से आप एक कलर आपके एप्लीकेशन के अनुसार चूज कर सकते हैं। दोस्तों आइए देखते हैं Isuzu D-Max regular cab pickup के उन फीचर्स के बारे में जो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगे हैं। दोस्तों इस गाड़ी में आपको blower plus heater as standard दिए गए हैं। उसी के साथ साथ इसमें आप ऑप्शनल एयर कंडीशनर यानी कि AC लगवा सकते हैं। उसी के साथ साथ इस गाड़ी में हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट्स और एडजस्टेबल सीट्स दिए गए हैं ताकि ड्राइवर ऑप्टिमम ड्राइविंग पोजीशन पा सके। उसी के साथ साथ इस गाड़ी में क्लच फुटरेस्ट भी दिया गया है ताकि लंबी जर्नी के वक्त आप आपके लेफ्ट पैर को आराम से रख सके। दोस्तों इस गाड़ी में विनाइल सीट अपहोल्स्ट्री दी गई है, वो इस गाड़ी को थोड़ी सी लग्जरी फील देते हैं। उसी के साथ साथ इस गाड़ी में vinyl floor carpet, adjustable ORVM mirrors, 12 volt का charging point, cup holders, twin glove box और डिजिटल क्लॉक भी दिए गए हैं। भाई लोग आइए देखते हैं Isuzu D-Max regular cab pickup के सेफ्टी फीचर्स के बारे में। दोस्तों इस गाड़ी में LSPV यानी कि लोड सेंसिंग प्रोपोर्शनलिटी वाल्व उपयुक्त ABS यानी कि एंटीलॉक ब्रेकिंग सिस्टम दिए गए हैं, जो कि लोडेड गाड़ी को रोकने के लिए सक्षम है। उसी के साथ साथ collapsible steering column, headlight on reminder buzzer, key not removed buzzer, seat belt warning lamp, day night IRVM यानी कि इंटीरियर मिरर्स, उसी के साथ साथ ELR seat belts और लोएस्ट NVH यानी कि नॉइज वॉल्यूम हार्शनेस लेवल्स।
एप्लीकेशंस की बात करें तो इस गाड़ी को आप फूड ट्रक और FMCG यानी कि खाने पीने के प्रोडक्ट्स, उसी के साथ साथ e commerce distribution, market load, फल सब्जी का परिवहन, अंडे और चिकन कैरियर, उसी के साथ साथ मिनरल वाटर, गैस सिलेंडर्स, दूध प्रोडक्ट्स और फार्मेसी और रेफ्रिजरेटेड कंटेनर्स में इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो दोस्तों कैसी लगी Isuzu की dmax regular cab pickup मुझे ज़रूर बताना। आप में से बहुत सारे लोगों ने बोलेरो और सुप्रो के वीडियो में कमेंट किया था कि आपको Isuzu की dmax regular cab के ऊपर वीडियो देखना है एंड बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही तो थी, तो मैंने सोचा कि चलो बना देता हूँ, क्योंकि ये गाड़ी जो है दोस्तों इसके मतलब सेल्स भी ठीक ठाक है पर रास्ते पे ज़्यादा दिखती नहीं है। फिर भी मुझे ठाणे में वागले स्टेट में एक गाड़ी मिली थी, तो या इस गाड़ी का जो माइलेज एवरेज जो भी चीज़ें प्लस माइनस मैंने उनसे पूछ के निकाला था एंड बना डाली है वीडियो, क्योंकि I think so YouTube पे भी बहुत कम जानकारी है इस गाड़ी के बारे में। तो Isuzu की और बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, उनके बारे में जानकारी पानी हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आप वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तो कैसी लगी वीडियो वो नीचे कमेंट करके जरूर बताना, लाइक करना वीडियो को। मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए AAA diecast and vlogs truck talks. जय हिंद। और हाँ, आज है महाशिवरात्रि, तो मेरे सभी दोस्तों को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार। तब तक के लिए एंजॉय कीजिएगा एंड बने रहिएगा। Chase your life, live your dreams and जय हिंद, बाय बाय।